अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज आपके लिए एक बहुत ही मज़ेदार यूनिक सी रेसिपी लेके आए हैं। पालक के रोल है, इसको बहुत अच्छी सी हमने Filling की है आलू की। चलिए देख लेते हैं इन मज़ेदार से पालक के परफेक्टली कुक्ड रोल्स को हमने किस तरह बनाया।
अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि इस तमाम रेसिपी की अपडेट जो है उसका नोटिफिकेशन आपको आता रहे।
चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इसका तड़का देख लेते हैं। आलू मैंने तो बॉईल करके रख लिए थे। टाइम अगर आपके पास हो तो वेल एंड गुड, आप इसको बॉईल करके रख लें, अदरवाइज आप श्रेड भी कर सकते हैं, ठीक है, अगर आपको अर्जेंट बेसिस पे इसको बनाना है। ग्रीन चिलीज बहुत ज़्यादा स्पाइसी वाली नहीं है, ये चली जाएंगी इसके अंदर। ये इसका हम तड़का रेडी कर रहे हैं। अदरक इसके अंदर चला जाएगा, तकरीबन एक इंच का टुकड़ा था अदरक का। ये देखिए फ्रेंड, दो ग्रीन चिलीज, एक इंच का अदरक का टुकड़ा पील ऑफ कर लिया था और लहसुन के दो से तीन जवे और हाफ टी स्पून इसमें ज़ीरा चला जाएगा। अब इसको हम मोटा मोटा कूट लेंगे। हमने इसको बिल्कुल भी ग्राइंड नहीं करना, इसको मैं अच्छे से कूट लूँ ज़रा, फिर आपको दिखाते हैं और फिर नेक्स्ट इसके स्टेप की तरफ चलते हैं। चलिए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं। दो टेबल स्पून ऑयल चला जाएगा इसके अंदर। और ये देख लेंगे मैंने कूट लिया है, मोटा मोटा जितना कूटेंगे उतना ही अच्छा आएगा। इसके हमने तीन हिस्से इसके अंदर डाल देने हैं और एक हिस्सा हम रख लेंगे। ये हम बाद में जो हम बैटर तैयार करेंगे बेसन का, ये हमें उसके लिए चाहिए होगा। थोड़ा सा इसको ज़रा तड़का लेंगे हम ऑयल में, फिर आपको बताते हैं नेक्स्ट क्या करना है। देखिए एक मिनट लगा है, ये हो गया। अब इसके अंदर एक छोटे से प्याज साइज का प्याज था, ये इसके अंदर चला जाएगा। और सुर्ख मिर्च हाफ टी स्पून, धनिया powder half teaspoon, salt to taste जाएगा, क्योंकि हमने ग्रीन चिलीज भी बीच में डाली है। अगर आपको बहुत ज़्यादा स्पाइसी पसंद है, कम स्पाइसी, तो वो आप बैलेंस कर लें। प्याज को हम थोड़ा सा ऑयल और इन चीज़ों के साथ कर लेंगे सो। चले जी, ये देख लें, ये हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। अब इसके अंदर ये जो आलू मैंने आपको बताए थे ये इसमें ऐड हो जाएंगे। इसको हम फोर्क की मदद से तोड़ लेंगे। बहुत हेल्दी और डिफरेंट तरीके से ये बनते हैं, तो आप लोग इसको एक दफ़ा ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रिटर्न रेसिपी के लिए आप वेबसाइट को फॉलो कर सकते हैं। अगर आपको तमाम अज्जा जो हैं रिटर्न फॉर्म में चाहिए होंगे, cook with Fariha dot com. आलू इसके अंदर चले गए हैं, धनिया थोड़ा सा चला जाएगा। इस स्टेज पे आप कोई भी अपनी पसंद की इसमें सब्जी जो है वो ऐड कर सकते हैं। चलिए जी, इसको इस तरह से हम मैश कर करके रेडी कर लेंगे। थोड़ा ठंडा होने देते हैं। इतने हम बेसन का बैटर रेडी कर लेते हैं, जिससे हम इनको पालक के जो हमारे रोल है उनको कोट करना है। ये देखिए friend, one and half cup बेसन ले लिया है। इसके अंदर ये जो हमने रेडी किया था स्टार्ट में, ग्रीन चिलीज और अदरक लहसुन और ज़ीरा वगैरह, ये इसके अंदर चला जाएगा।
थोड़ा सा इसके अंदर सॉल्ट चला जाएगा और अब हम थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके तो इसका थिक सा एक बेटर बैटर बना लेंगे। मैं आपको बताती हूँ हमें किस तरह का इसका बैटर चाहिए। थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके हम बना लेंगे। ये देखिए फ्रेंड, अल्हम्दुलिल्लाह हो गया। इतना थिक हमें चाहिए बैटर, बहुत ज़्यादा रनी नहीं हमने चाहिए। ये देख लें इतना थिक है क्योंकि हमने बाइंड करना है पालक को इसी बैटर से, तो हमें ये थिक फॉर्म में चाहिए, वरना जो रोल है हमारे पालक के वो खुल जाएंगे जब हम उसको कुक करेंगे। चलें जी, ये आलू का मिक्सर रेडी हो गया। ये हो गया। पालक को अच्छे से एक एक पत्ता आपने अच्छे से खुले पानी से धोना है। चलें फ्रेंड स्टार्ट करते हैं। ये देख लें मैंने पालक के पत्तों को उसके इधर से एज से काट दिया है, उसकी जो डंडी होती है, और इस तरह से सारे अच्छे से, क्योंकि इसमें मिट्टी होती है तो आप एक एक पत्ते को अच्छे से आपने इस तरह से काटना है, ठीक है। ये हो गया है। अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट, मैं आपको बताती जाती हूँ कि नेक्स्ट हमने इसको रोल को किस तरह से रेडी करना है। ये देखिए इस तरह से आपने एक पत्ता ले लेना है, इसको जैसे हम अरबी के पत्ते बनाते हैं ना, इस तरह से आपने इसको कोट करते जाना है, ठीक है। अगेन इसको क्यों, इसीलिए मैंने आपको बोला था कि जो बैटर है उसको आप थोड़ा थिक रखेंगे तो इसकी बाइंडिंग जो है उसमें आसानी हो जाएगी। बस आप अपने अंदाजे से जितना आपको रोल पसंद हो आप उतना इसको कर सकते हैं, बड़ा कर लें, छोटा कर लें, जितना भी आपको चाहिए हो इस तरह से। ये देखिए ये हो गया है। और फिर हम इसमें ये आलू का मिक्सर जो हमने रेडी किया था, मज़ेदार सी Filling, ये ऐड कर देंगे। आप बीच में वेरिएशन कर सकते हैं, आप इसमें चीज़ डाल दें और पनीर डाल लें, जो चीज़ आपको पसंद हो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। चलें जी, हल्के हाथों से हम इसको इस तरह से फोल्ड कर देंगे। ये देखिए ये हमारा एक पालक का रोल रेडी हो गया है। जब हम फ्राई करने लगेंगे तो हस्ब ज़रूरत हम इसके ऊपर भी कोट कर देंगे बेसन का। इसी तरह से मैं सारे रेडी कर लेती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने ऊपर भी थोड़ा थोड़ा सा इसमें बेसन लगा दिया ताकि ये अच्छे से ब्रशिंग कर ले, बल्कि आप जो बैटर रहता है ना इसकी आप ब्रशिंग कर लें इसको मोर सिक्योर करने के लिए, ठीक है। ये हो गया। अब ये वन बाय वन हम इसमें डालेंगे। अभी आपको लग रहा होगा कि ये टूट जाएंगे, लेकिन अभी एक दफ़ा ज़रा ये हो जाए तो फिर हम इसकी आराम से थोड़े से हार्ड हो जाते हैं कह लें कुक होते हुए, बेसन है ना तो वो इसको ग्रिप कर लेता है ज़रा। शैलो फ्राई करेंगे हम इसको, क्योंकि अंदर की Filling तो हमारी रेडी ही है, पकी हुई है, उसको हमने अच्छे से पका के बीच में ऐड किया हुआ है। बस इस तरह से चूल्हा हम थोड़ा सा आहिस्ता कर लेंगे ताकि अच्छे से पालक है तो अच्छे से अंदर तक हो जाए।
इसी तरीके से हम सारे इसके अंदर डालकर, और ये देखिए इस तरह से आप इसको सिक्योर कर लें। बेसन ब्रशिंग भी कर सकते हैं आप, डालने से पहले भी इसको कर सकते हैं, जैसे आपको इजी लगे आप इसको कर सकते हैं। मेन जो है इसको हमने सिक्योर करना होता है। ये देखिए फ्रेंड्स, अब आप इसको दो स्पून की मदद से इस तरह से ये देखिए कितना खूबसूरत सा इसको कलर आ रहा है। लो टू मीडियम फ्लेम पे हम इसको पका रहे हैं और इस तरह से हम इसको बहुत एहतियात के साथ पलट रहे हैं। शैलो फ्राई करने का मकसद ये है कि ज़ाहिर है इसको बहुत ज़्यादा ऑयल इसके अंदर ना जाए, ऑयल कंटेन ना हो, इस वजह से इसको हम शैलो फ्राई करते हैं। बस इवनली इसको हम पैन को इस तरह से करके इवनली ऑयल इसमें लग जाएगा और ये कुक हो जाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे मज़ेदार से पालक और आलू के रोल हो गए हैं रेडी। आप लोग इसको एक दफ़ा ज़रूर ट्राई दीजिएगा, बहुत अच्छे लगते हैं, यूनिक टेस्ट है, ज़रूर ट्राई करें। दुआओं में याद रखें। रमज़ान मुबारक। अल्लाह हाफिज़।